और इस बीच आज की सबसे बड़े इंटरनाशनल खबर आपको दिखाते हैं आपसे कुछ देर पहले रूस के राश्ट्रपती व्लादेमिर पुतिन ने मॉस्को में एक प्रेस कॉंफरेंस की मॉस्को में उन्होंने प्रेस कॉंफरेंस की और कहा कि वो बॉर्डर पर जाएंगे पुतिन कल किस बॉर्डर पर जाएंगे ये भी उन्होंने प्रेस कॉंफरेंस में बताया और कल के सैन्य अभ्यास को देकर पुतिन ने आज मस्कू में ये प्रेस कॉंफेंस की थी बेलारूस के राश्चुपती हैं एलेक्जेंडर लुकाशेंकू वो भी सैन्य अभ्यास का हिस्सा बनेंगे ये भी पुतिन ने जानकरे दी कि वो भी साथ होंगे फीत सत प्राइब को कटार को दिए ए देगाए गयां जाहाँ, वजब देगाए लिए इए गालगी की बडलावने जाते है लिए में जाम कि ए सबसे सत पू़ से दिए अर अरीजा है लिए कि अधने खाओने कि पुरलेखने कि अथ है लिए भी यदे था दोड़ी ठाब है तो रूस, अमेरिका और नेटों के बीच चल रही जुबानी जंग थमने का नाम नहीं ले रही है यूकरेन और रूस के बीच में तनाव भी फिलाल कमन होता दिखने रहा है अमेरिका की जेतावनी है कि रूस कभी भी हमला कर सकता है और इस बीच में कल रूस के रास्ट पति व्लादे मेर पुतिन खुद सेन्य तैयारियों का जाइजा लेंगे रूस की मीडिया के मताबिक यूकरेन से तनाव के बीच में रूसी सेना मौक ड्रिल करेगी जहां पुतिन भी मौचुत रहेंगे फाइटर प्लेन की गगन भेदी गर्जन रॉकेट लॉंचर से निकलती मिसाईले टैंकों की हल्चल से कापती धरती दनादन बरस्ती गोलियों की गूंच रूस तैयार है हर वार के लिए हर पलट वार के लिए यूकरेन बॉर्डर पर पुतिन क्या होगा? सबसे बड़ा धमाका जल थल नब से ये रूस की तैयारी है यूकरेन बॉर्डर पर पिछले कई दिनों से ऐसी ही तस्वीरें सामने आ रही है यूकरेन विवाद के बीच रूस सेन ने अभ्यास में जुटा है अर अब शायद सबसे बड़े धमाके की तैयारी की जा चुकी है रूस के राश्रुपती व्लादिमीर पुतिन खुद सेन ने तैयारियों का जायजा लेने वाले है रूस के रक्षा मंत्राले की ओर से बताया जा रहा है इस शानिवार यानि कल पुतिन बैलेस्टिक और क्रूज मिसाइलों के अभ्यास में शामिल होंगे ये सैन ने अभ्यास रूस यूकरेन के दक्षुनी बॉर्डर पर होने जा रहा है रूसकी रक्षा मंत्राले की मुताबिक, सेन अभ्यास में रूसकी एरफोर्स के अलावा, स्ट्रेटेजिक रॉकेट फोर्सेज भी शामिल हूंगी सेन अभ्यास में रूसकी नौसेना का उत्तरी और काला सागर बेड़ा भी मौजूद रहेगा रूसकी मीडिया का दावा है कि इस युद्धा भ्यास की योजना पहले से ही बनाई गई थी जाहिर है रूसकी तैयारियों में कोई भी कमी नहीं नज़ारा रही है ऐसे समय में रूसके प्रिस्टेंट पुटिन का फारवर्ड एरिया में विजिट करना उनके पक्के इरादे को प्रतिभाशित करता है ताकि वहाँ पर जो सैनिक है वो पूरी तरह आश्वस्थ हो और अपने देश के नैशनल एम्बिशन के प्रति उनसे जो भी हो सकता हो करें यूकरेन संकट की बीच पुटिन की मौजूदगी में होने जा रहा ये सैनने अभ्यास पूरी दुनिया की नीद उड़ाने वाला है क्योंकि रूस पिछले कई दिनों से यूकरेन बॉर्डर पर सैनने अभ्यास में जुटा है अमेरिका समेत नैटो देश आशंका जता रहें की बॉर्डर पर रूस के डिर्ड लाग से जादा सैनिक जटे हुए और इसी रूस यूकरेन के दक्षुनी बॉर्डर पर पुतिन का पहुचना एक बड़ा संदेश दे रहा है क्योकि गुरुवार को ही यूकरेन के राश्टु पती वौलोदुमीर, जAJलेंसकी भी सरहदी इलाकों में पहुचे जलेंसकी ने पूर्वी यूकरेन के अजोव सागर का जाएजा लिया जब यूकरेन के राश्ट पत भी बॉर्डर एरियाज में जा रहे हैं तो वो भी चाहते हैं कि उनके राष्ट के वासी खास कर सैनिक अपने युद्ध की तयारी के लिए हर संभव प्रयास करें और ऐसा ना हो कि युद्ध होने के पहले या युद्ध होने के शुरुआती दोर पर मनोवज्यानिक कारणों से उनकी हार हो और इसलिए वो उनका होस कर रहे हैं और उनको भरोसा दिला रहे हैं कि वो भी रूस से किसी तरह कम नहीं है अजो सागर स्ट्रेट ऑफ कर्च से काला सागर से जुड़ा हुआ है और काला सागर में पिछले कई दिनों से बड़ी संख्या में रूस की सम्मरीन और युद्ध पोत मौजूद हैं कुछ लगातार बढ़ते युक्रेन संकट के बीच अमेरिका समेथ कई पक्षिमी देशों ने भी काला सागर में अपनी जंगी बेड़े उतार रखे हैं यानि तैयारी एक तरफा नहीं है रूस तैयार है तो युक्रेन और उसके समर्थन में खड़े अमेरिका समेथ कई देश भी पलटवार की रणनीती बना चुके हैं यानि बारूत के धेर पर आग लगी तो दुनिया भर में धमा का होना तै है Bureau Report, Z Media